नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
अमृत 2.0 की योजनाओं की स्वीकृति में Jharkhand देश का पहला राज्य। Jharkhand पूरे देश में अमृत 2.0 के तहत योजनाओं की स्वीकृति में पहला राज्य बन गया है। सीएम Hemant सोरेन के नेतृत्व में अमृत 2.0 के लिए राज्य सरकार की ओर से भेजी गई सभी योजनाओं को केंद्र सरकार ने स्वीकृति प्रदान कर दी है। शहरी क्षेत्र के हर घर को निःशुल्क पीने का पानी पहुंचाना, राज्य के सात प्रमुख शहरों में अपशिष्ट जल प्रबंधन, सभी निकायों में जल स्रोत का जीर्णोद्धार और 2025-26 तक हरियाली विकसित करने का Jharkhand में अमृत 2.0 के तहत लक्ष्य निर्धारित है। योजनाओं की स्वीकृति मिलने के बाद रामगढ़, सिमडेगा, लोहरदगा, गुमला, जामताड़ा, बरहड़वा, बड़की सरैया, बचरा, छतरपुर, हरिहरगंज, वंशीधर, धनवार, महगामा, डोमचांच, कपाली और विश्रामपुर अमृत 2.0 के तहत लाभान्वित होने वाले नगर निकाय में शामिल हो गए हैं। Jharkhand में हीट वेव को लेकर अलर्ट जारी। Jharkhand में मार्च में ही भीषण गर्मी पड़ने लगी है। सूर्य की तपिश से जीना मुहाल हो गया है। अधिकतर जिलों में अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के पार पहुंच गया है। मौसम विभाग ने Jharkhand के उत्तर पश्चिम हिस्से के गढ़वा, पलामू, चतरा और लातेहार जिले के लिए अगले दो दिनों के लिए हीट वेव अलर्ट जारी किया है। वहीं Ranchi मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार 24 घंटे के दौरान गोड्डा जिला में सबसे अधिक गर्मी दर्ज की गई। बता दें अधिकतम तापमान 40.7 डिग्री सेल्सियस तक रहा। 24 मार्च से शुरू होगी मैट्रिक व इंटर की परीक्षाएं, सीसीटीवी के सख्त पहरेदारी। Jharkhand बोर्ड की मैट्रिक और इंटर की परीक्षाएं 24 मार्च 2022 से शुरू हो जाएगी। प्रायः सभी जिलों में परीक्षा की तैयारी पूरी कर ली गई है। इस बार समूचे Jharkhand में परीक्षा केंद्र भी 600 बढ़ा दिए गए हैं। कदाचार मुक्त परीक्षा के लिए सभी केंद्रों में सीसीटीवी कैमरे लगाने का निर्देश दिया गया है। समूचे Jharkhand में मैट्रिक में तीन लाख और इंटर में चार लाख परीक्षार्थी शामिल होने जा रहे हैं। बता दें Ranchi जिले में मैट्रिक व इंटर परीक्षा की तैयारी पूरी कर ली गई है। इसमें मैट्रिक 105 और इंटर के संतावन परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। नेतरहाट पहुंचे किसान नेता राकेश टिकैत। Jharkhand के लातेहार स्थित नेतरहाट पहुंचे किसान नेता राकेश टिकैत ने हुंकार भरी है। उन्होंने कहा कि जहां भी गरीब, मजदूर और किसानों का आंदोलन होगा वहां मेरा समर्थन रहेगा। उन्होंने कहा कि कोई भी आंदोलन आदमी से नहीं बल्कि विचारधारा से चलता है। ऐसे आंदोलनों में युवाओं को आगे आना होगा। श्री टिकैत मंगलवार को नेतरहाट के टुटुआ पानी में Netarhat Field Firing Range विरोधी जंग संघर्ष समिति की ओर से आयोजित दो दिवसीय विरोध एवं संकल्प दिवस को संबोधित कर रहे थे।
देवघर की 135 पंचायतों में मनरेगा का सोशल ऑडिट शुरू। देवघर जिले के 135 पंचायतों में मनरेगा का सोशल ऑडिट शुरू हो गया है। यह सोशल ऑडिट वित्तीय वर्ष 2020-21 की योजना है। इसमें अधिकांश पशु शेड, सिंचाई कूप, टीसीबी और सौक पीट में मजदूरी मद की योजनाओं का सोशल ऑडिट किया जा रहा है। इसमें वित्तीय वर्ष 2020-21 में सभी पूर्ण और अपूर्ण योजनाओं का सोशल ऑडिट किया जा रहा है। बता दें, सोशल यूनिट के डीआरपी पंचम वर्मा डीडीसी से पंचायतवार कैलेंडर के अनुसार सोशल ऑडिट टीम को संबंधित योजनाओं का रिकॉर्ड उपलब्ध कराने के लिए मनरेगा कर्मियों को निर्देश देने का आग्रह किया है। Jharkhand सरकार एक लाख बेरोजगारों को देगी ट्रेनिंग। श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा है कि सरकार अगले साल एक लाख बेरोजगारों को प्रशिक्षण देगी। प्रशिक्षण प्राप्त लोगों के लिए रोजगार मेले का आयोजन होगा। इसमें देश विदेश की कंपनियों को बुलाकर रोजगार दिलाया जाएगा। मंत्री श्री भोक्ता श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग, उद्योग विभाग, खनन विभाग, उत्पाद एवं मद्य निषेध एवं ऊर्जा विभाग की अनुदान मांग पर सरकार का पक्ष रख रहे थे। इसी समय विपक्ष ने बहिष्कार कर दिया। बता दें, विपक्ष के बहिष्कार के बीच श्रम एवं प्रशिक्षण विभाग का पाँच अरब नब्बे करोड़ सत्तर लाख व तैंतीस हजार रुपये का अनुदान मांग ध्वनित मत से पारित हो गया है। Jharkhand के पूर्व मंत्री योगेंद्र साव व उनकी पत्नी दोषी करार। Jharkhand के हजारीबाग जिले के बड़का गांव स्थित चिरूडीह हत्याकांड से जुड़े मामले में अपर न्यायायुक्त विशाल श्रीवास्तव की अदालत ने मंगलवार को फैसला सुना दिया। Jharkhand के पूर्व मंत्री योगेंद्र साव और उनकी पत्नी व पूर्व विधायक निर्मला देवी को अदालत ने दोषी करार दिया, जबकि पुत्र अंकित कुमार को अदालत ने बरी कर दिया है। बता दें, 24 मार्च को अदालत सजा के बिंदु पर सुनवाई करेगी। ये मामला कांड संख्या दो सौ अट्ठाईस बाईस सोलह से जुड़ा हुआ है। हजारीबाग जिले के बड़का गांव स्थित चिरूडीह हत्याकांड से जुड़े मामले पर अपर न्यायुक्त विशाल श्रीवास्तव की अदालत ने फैसला सुनाया। लालू प्रसाद रिम्स से दिल्ली एम्स के लिए हुए रवाना। चारा घोटाले में सजायाफ्ता लालू प्रसाद यादव के बिगड़ते स्वास्थ्य को देखते हुए दिल्ली एम्स रेफर करने का फैसला लिया गया। वे Ranchi के रिम्स से दिल्ली एम्स जाने के लिए रवाना हो गए हैं। उनकी किडनी में लगातार गिरावट के कारण मेडिकल बोर्ड गठित की गई, जिसके बाद डॉक्टर की टीम ने उन्हें दिल्ली एम्स रेफर करने का फैसला लिया। बता दें, मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक अभी उनकी किडनी तेरह फीसदी ही काम कर रही है। सीरम क्रिएटिनिन चार पॉइंट छः है। जल की गुणवत्ता जांचने के लिए साहिया को मिलेगी एफटीआर किट। Jharkhand के स्वच्छ भारत मिशन की निदेशक नेहा अरोड़ा ने कहा है कि जल ही जीवन है। प्रदूषित जल से 80 प्रतिशत बीमारियों का जन्म होता है।
इसलिए हर क्षेत्र में वाटर क्वालिटी की जांच होनी चाहिए। Jharkhand के ग्रामीण क्षेत्रों में जल सहिया प्रत्येक क्षेत्र में बेहतर सेवा प्रदान कर रही है। आम लोगों से कम्युनिकेशन कर प्रदूषित जल के निराकरण की दिशा में जल सहियाओं ने बेहतरीन काम किया है, इसलिए जल सहिया ग्रामीण क्षेत्र की रीढ़ है। इन्हें जल की गुणवत्ता जांचने के लिए एफटीके किट दी जाएगी। इस मौके पर बेहतर प्रदर्शन करने वालों को सम्मानित किया गया। Ranchi के कांके रोड स्थित विश्व सभागार में जल गुणवत्ता विषय पर राज्य स्तरीय संवाद का आयोजन किया गया था। Jharkhand में कोरोना के तेरह नए केस मिले हैं, जबकि अट्ठाईस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ चालीस है। भारत में पंद्रह सौ इक्यासी नए केस मिले, जबकि सत्ताईस सौ इकतालीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या पैंतीस हज़ार आठ सौ छियासठ है। तीन साल सेवा पूरी करने वाले शिक्षकों का गृह जिला में होगा तबादला। तीन साल सेवा पूरी करने वाले शिक्षकों का स्थानांतरण गृह जिला में होगा। इसके लिए शिक्षक स्थानांतरण नियमावली में संशोधन किया जा रहा है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने मंगलवार को झामुमो विधायक मथुरा महतो के ध्यान आकर्षण प्रस्ताव पर यह जानकारी सदन को दी। उन्होंने कहा कि अब तीन साल तक कार्य कर चुके शिक्षकों का स्थानांतरण गृह जिला में हो सकेगा। पूर्व की सरकार में लागू नियमावली के तहत पाँच साल सेवा देने के बाद ही गृह जिले में स्थानांतरण का प्राविधान था। The highway fashion week season आठ के लिए Ranchi में audition. The highway fashion week season आठ की तैयारियां जोरों शोरों से चल रही है और हर बार की तरह इस बार भी द हाईवे फैशन वीक का आयोजन जिम्मी मॉडल्स ग्रुप जेएमजी कर रहा है। बता दें, जिम्मी मॉडल्स ग्रुप पिछले सात सालों से देश भर में द हाईवे फैशन वीक का आयोजन करता आ रहा है, जिसमें न सिर्फ देश के बल्कि विदेश के भी मॉडल और डिजाइनर हिस्सा लेते हैं। द हाईवे फैशन वीक के लिए हर साल ऑडिशन लिया जाता है और इस बार सीजन आठ का दूसरा ऑडिशन Ranchi में होने जा रहा है। बता दें, 27 मार्च को Ranchi के लालपुर स्थित लैक्मे अकादमी में सुबह ग्यारह बजे से दोपहर तीन बजे तक ऑडिशन लिया जाएगा। गौर करने वाली बात यह है कि इस ऑडिशन में हिस्सा लेने के लिए ड्रेस कोड भी निर्धारित किया गया है। परीक्षा की तैयारी को लेकर गढ़वा डीसी नाखुश। गढ़वा जिले में मैट्रिक और इंटर की परीक्षा की तैयारियों को लेकर गढ़वा डीसी रमेश घोलप ने समीक्षा बैठक की। इस समीक्षा बैठक में डीसी ने निरीक्षण कार्य में लापरवाही बरतने तथा अब तक परीक्षा की सभी व्यवस्थाएं दुरुस्त नहीं करने को लेकर मझिआंव के प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी नरेश प्रसाद गुप्ता एवं धुरकी के प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी विजय कुमार पांडे को शोक काज करते हुए अगले आदेश तक वेतन बंद करने का निर्देश डीईओ मयंक भूषण को दिया। बता दें, बीईओ नरेश प्रसाद गुप्ता कांडी एवं बरहीडा तथा विजय कुमार पांडे सगमा, रमना एवं बंशीधर नगर प्रखंड के भी प्रभार में हैं।
ई फाइलिंग और ड्रॉप बॉक्स में याचिका दाखिल करने की सुविधा समाप्त। Jharkhand हाई कोर्ट के तीन जजों की पीठ ने एडवोकेट एसोसिएशन की याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा कि अब से न तो ईमेल से याचिका दाखिल होगी और न ही ड्रॉप बॉक्स में याचिका डालने की छूट मिलेगी। Chief justice doctor Ravi Ranjan, justice Sujit Narayan Prasad और जस्टिस राजेश शंकर की अदालत ने सुनवाई के बाद दोनों व्यवस्थाएं समाप्त कर दी। बता दें, कोरोना संक्रमण के कारण करीब दो साल से हाई कोर्ट में ईमेल से याचिका दाखिल करने की सुविधा दी गई थी। जो लोग ई फाइलिंग नहीं कर सकते थे उनके लिए हाई कोर्ट में एक ड्रॉप बॉक्स बनाया गया था। ड्रॉप बॉक्स में याचिका की कॉपी डाले जाने के बहत्तर घंटे बाद उसे बाहर निकाला जाता था। ऑनलाइन एग्जाम की मांग को लेकर आईआईटी आईएसएम में प्रदर्शन। धनबाद जिले के सबसे प्रतिष्ठित शिक्षण संस्थान आईआईटी आईएसएम में मंगलवार को बीटेक और एमटेक के विद्यार्थियों ने जमकर प्रदर्शन किया। आईआईटी आईएसएम के विद्यार्थी ऑनलाइन परीक्षा की मांग को लेकर प्रबंधन के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे। सभी विद्यार्थी ऑनलाइन परीक्षा की मांग को लेकर धरने पर बैठ गए। प्रदर्शन कर रहे विद्यार्थियों ने प्रबंधन के खिलाफ नारेबाजी कर अपना विरोध जताया। बच्चे के कोविड वैक्सीन सर्टिफिकेट में गड़बड़ी। कोरोना का वैक्सीन लेने के लिए जैसे ही स्लॉट बुक किया जा रहा है वैसे ही वैक्सीन लगने का सर्टिफिकेट भी मिल जा रहा है। बता दें, कुछ ऐसा ही मामला राजधानी के कई क्षेत्रों में देखने को मिल रहा है, जहां परिजन अपने बच्चों को वैक्सीन दिलाने जब सेंटर ले जा रहे हैं तो वहां उन्हें यह बोलकर लौटा दिया जा रहा है कि उनका वैक्सीन लग चुका है, जबकि अभिभावकों का कहना है कि जब बच्चे ने वैक्सीन लिया ही नहीं तो फिर इस तरह का मैसेज आने का मतलब क्या है। बता दें, नामकुम सीएचसी में इसी तरह का मामला सामने आया है। Jharkhand के लाखों किसानों को दूसरी किस्त का इंतजार। Jharkhand के किसी भी किसान को धान बिक्री के बदले दूसरी किस्त का भुगतान अब तक नहीं हुआ है। बता दें, एक लाख पाँच हजार किसान इससे वंचित हैं, जबकि प्रदेश के विभिन्न जिलों ने कुल एक सौ छियालीस करोड़ रुपए का bill food corporation of India को जनरेट किया है। इसके एवज में एफसीआई ने महज बहत्तर लाख रुपए ही जारी किया है, वह भी Ranchi जिला के खाते में, यानी तेईस जिले के खाते में अब तक एक रुपये भी नहीं गया है। किसानों में इसे लेकर नाराजगी है। यह राशि उन्हें दो माह पूर्व ही मिल जाना चाहिए था, मगर इस मामले में अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। सात अप्रैल को लॉन्च हो रहा टाटा का Tata new super app. Tata super app सात अप्रैल को लॉन्च होगा। भारत के सबसे बड़े औद्योगिक समूहों में से एक 200 बिलियन डॉलर से अधिक के व्यवसाय वाला यह समूह अब एक नए स्थान में अरबों का निवेश कर रहा है। टाटा इसे अपने भविष्य के विकास का केंद्र बिंदु मान रहा है। बता दें, टाटा के न्यू ऐप से एयरलाइनों, होटलों, दवाओं और किराना के सामान एक ही स्थान पर मिलने का दावा किया जा रहा है। एक सदियों पुरानी संस्था टाटा नई तकनीक के खेल के जरिए जिस तरह टाटा सुपर ऐप लाकर ऑनलाइन शॉपिंग को अपना रही है, यह उसके नए नजरिया, विचार और दृष्टिकोण प्रस्तुत करता है।
गुमला से एक लाख का इनामी एरिया कमांडर बोखा गिरफ्तार। नक्सली संगठन पीएलएफआई के खिलाफ गुमला पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने कामडारा थाना अंतर्गत टुरुडू सरना टोली से एक लाख रुपए का इनामी नक्सली बातो टोपनो उर्फ बोखा को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार नक्सली बातो टोपनो कामडारा एवं रनिया थाना क्षेत्र में एरिया कमांडर के रूप में सक्रिय था। इस बात की जानकारी एसपी डॉक्टर एहतेशाम वाकारिब ने पत्रकारों को दी। पलामू के गैंगस्टर डब्लू सिंह का भाई गौरव चड्ढा पुलिस के हत्थे। Jharkhand की पलामू पुलिस ने कुणाल सिंह हत्याकांड में शामिल पलामू के कुख्यात अपराधी डब्लू सिंह के छोटे भाई गौरव सिंह को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। सदर एसडीपीओ के विजय शंकर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि कुख्यात अपराधी कुणाल सिंह हत्याकांड में शामिल शूटर से लेकर हत्याकांड में शामिल सभी लोगों को पैसा देने के साथ साथ जेल में बंद अपराधियों के परिवारों को भी गौरव सिंह व शक्ति सिंह के द्वारा पैसा दिया जाता है। पुलिस ने इसका खुलासा गौरव के पास से मिली डायरी के आधार पर किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में शहर थाना प्रभारी अरुण महता मौजूद थे। आपदा काल में कैसे चलाई सरकार, बुधवार को बताएंगे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने विधानसभा सत्र में मंगलवार को दूसरी पाली में यह घोषणा किया है कि वे बुधवार को द्वितीय पाली में अपनी बात रखेंगे। वे सदन को बताएंगे कि उन्होंने आपदा काल में सरकार कैसे चलाई। उन्होंने संपूर्ण विपक्ष से अनुरोध किया है कि जब वे अपनी बात रखेंगे तो उस वक्त विपक्ष उनकी पूरी बात सुने बगैर सदन को वॉक आउट नहीं करे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चंदन कियारी के भाजपा विधायक अमर कुमार बाउरी के पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद एवं युवा कार्य विभाग तथा राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग के बजट में कटौती प्रस्ताव के पक्ष में अपनी बात रखने के दौरान ही सदन में यह घोषणा की। नेतरहाट में दो दिनों का राशन पानी लेकर पहुंचे ग्रामीण। Netarhat Field Firing Range निर्माण का विरोध करने के लिए 22 मार्च की अहले सुबह से ही लातेहार और गुमला जिला के विभिन्न गांवों के ग्रामीण टुटुआ पानी मैदान पहुंचने लगे थे। बता दें, ग्रामीणों को ट्रैक्टर में सब परिवार सवार होकर टुटुआ पानी पहुंचते देखा गया। यहां तक कि ग्रामीणों ने ट्रैक्टर में दो दिनों का राशन और पानी लेकर पहुंचे। दो दिवसीय विरोध एवं संकल्प दिवस में शामिल होने नेतरहाट पहुंचे किसान नेता राकेश टिकैत ने ग्रामीणों को संबोधित किया। किसान, मजदूर और गरीबों के आंदोलन में हमेशा साथ देने की बात करते हुए उन्होंने युवाओं से भी इस आंदोलन में शिरकत करने की अपील की। इधर ग्रामीण श्री टिकैत की बातों को बड़ी ध्यान से सुन रहे थे और कई बार उन्हें तालियां बजाते भी देखा गया। बता दें, श्री टिकैत ने ग्रामीणों की खूब हौसला अफजाई की और 27 वर्षों से आंदोलन जारी रखने पर उन्हें बधाई भी दिया।
सीएम Hemant के आवास में जुटे यूपीए विधायक। सीएम हेमंत सोरेन के आवास में मंगलवार की देर शाम यूपीए विधायक दल जुटे। मौका पर यूपीए विधायक संग डिनर करना। डिनर के पूर्व सीएम श्री सोरेन की अध्यक्षता में एक संक्षिप्त बैठक भी हुई। बैठक में यूपीए विधायकों ने सदन में एकजुट रहने की बात कही। साथ ही जनता के मुद्दों के साथ हमेशा यूपीए विधायकों को खड़े रहने की बात भी कही गई। इस मौके पर सीएम श्री सोरेन ने कहा कि सदन में कई सरकारी संकल्प पारित होने हैं। बजट सत्र का तीन दिन और शेष बचा है। ऐसे में सारे सत्ता पक्ष के विधायक सदन में मौजूद रहे, बीच में बाहर न निकले। बैठक में कांग्रेस के विधायक और मंत्री रामेश्वर उरांव, आलमगीर आलम, राजद के मंत्री सत्यानंद भोक्ता और कांग्रेस और झामुमो के विधायक मौजूद थे। बिजली उपभोक्ताओं को 400 यूनिट से अधिक खपत पर नहीं मिलेगी सब्सिडी। राज्य में बिजली की अधिक खपत करने वाले उपभोक्ता अब सब्सिडी का लाभ नहीं उठा पाएंगे। 400 यूनिट से अधिक मासिक बिजली खपत करने पर उपभोक्ताओं को दी जाने वाली सब्सिडी खत्म कर दी गई है। यह आदेश 1 अप्रैल 2022 से प्रभावी होगा। इसके अनुसार 1 अप्रैल से 401 या इससे ज़्यादा बिजली की मासिक खपत करने वाले उपभोक्ताओं को छः रुपये पच्चीस पैसे प्रति यूनिट की दर से भुगतान करना पड़ेगा। वहीं 400 यूनिट तक खपत करने वाले शहरी घरेलू उपभोक्ताओं को तीन रुपये पचास पैसा से लेकर चार रुपये बीस पैसा प्रति यूनिट की दर से भुगतान करना होगा। बता दें, इस संबंध में Jharkhand बिजली वितरण निगम ने ऊर्जा विभाग द्वारा जारी आदेश का हवाला देते हुए अगले माह से बिलिंग करने का आदेश दिया है। बिजली वितरण निगम की महाप्रबंधक अंजना शुक्ला दास ने सभी विद्युत एरिया बोर्ड और सर्किल के महाप्रबंधकों और अधीक्षण अभियंता को पत्र भेजा है। OBC Morcha का सत्याग्रह आंदोलन आज से। राष्ट्रीय OBC Morcha के प्रदेश अध्यक्ष राजेश कुमार गुप्ता ने कहा कि राज्य सरकार ओबीसी समुदाय के हितों की अनदेखी कर रही है। कई वर्षों से ओबीसी का आरक्षण बढ़ाने और अब पंचायत चुनाव में ओबीसी को आरक्षण देने की लड़ाई के बीच विधानसभा में प्रोन्नति बिल पेश किया गया, जिसमें ओबीसी समुदाय के पदाधिकारियों की प्रोन्नति में घोर उपेक्षा की गई। इन्हीं मुद्दा को लेकर मोर्चा की ओर से राज्यव्यापी सत्याग्रह आंदोलन 23 मार्च से करने का निर्णय लिया गया है। उन्होंने बताया कि बुधवार को दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल Ranchi में, 24 मार्च को उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल हजारीबाग में और 27 मार्च को पलामू प्रमंडल में आंदोलन होगा। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.